So Hello Guys, अब इस वीडियो में हम solve करें है question exercise 2.3 का second question So बहुत ने पहले ही बताया था आपको कि हम third question को solve करने वादा है Next video में So let's solve this question So this third question क्या है हमारा यह वादा जिसमा polynomial हमें given है ये 3x by 3x kवर 4 प्लस x cube minus 2x square minus 10x minus 5 यह हमें हमें सारे फाइंड इसके जीरोस फाइंड करने हैं और हमें दो जीरोस गेवन हैं क्या रखा है अगर दो गेवन है और दो निकालने होते हैं तो सब्सक्राइब कोई भी पॉलिमीट होती है उनका प्रोडक्त हमेसा जीरो होता है तो जैसे इसे में क्या कहना चालता हूँ देखो जब हम जिरोस निकालते हैं तो हमें उसे एक्कूएट रख करते हैं जीरो के पॉल में तो उससे हैं कि या और फिर हमें इसकी पॉलिनोमली गुना दें कि नहीं नहीं सो हम सॉल्ट करेंगे इस इस अलग तरीके से यह मेरा जो रड़ा डीफेंट तरीका है तो यह होगा क्या से एक्स माइनस तो पहला क्या है हमारा तर्म एक यह रूट फाइब बाई थ्री तो पूरूट फाइब थ्री कब आया होगा अगर वह एक्स के साथ माइनस में होगा कि इसे सोड़ा और बढ़ा करते हैं तो बाद में पड़ जाएगी फिर पेज की अब ठीक है तो वाले के लिए सोब्हारे हमारे दो डो जीडियो हमारे क्या क्या है और इसे लिए हम प्लस में जो माय है अब इसका प्रट्ट हमेंसे 0 होगा तैका तो तींट करते है इंसे प्रड़क्त करना है तो प्रड़क्त क्या होगा- a minus b और a plus b क्या होता है guys हमेचा formula क्या होता है a square minus b square formula होता है a minus b a plus b का तो यह क्या हो जागा हमारा x square minus और इसका under root 5 by 3 का हमारा 5 by 3 equal to 0 उसे क्या कर सकते हम और ले सकते है 3 x square minus 5 equal to 0 तो हमारी एक polynomial बन गई अब इस polynomial को हम डिवाइड कर सकते हैं उपर वाली से और हमारी दो और पॉलिनोमल वह हमारे दो और जिरो और आम से लिकल जाएंगे तो डिवाइड करने पर जो भी quotient आएगा फिर उसे further solve करेंगे तो easily quotient solve हो जाएगा तो हमारा यह polynomial के लिकल गया इसको आप डिवाइड कर सकते हैं हमारे main polynomial से में पॉलिनोमल के हमारा में पॉलिनोमल है 3x4-6x3-2x2-10x-5-1 माइनस में only first term है वो प्लस में ठीक है अब क्या करना हमें किसे डिवाइड करना है 3x2-5 के तो गई फिर्स term बरावर होने चाहिए तो quotient में कितना रखना पड़ेगा मैं x2 तो यह बन जाएगा मारा 3x4 अब बन जाएगा कि multiply करना होगा मैं और 5 और x2 तो यह क्या बन जाएगा यह 5x2 हो जाएगा माइनस 5 square और x2 के नीचे रखेंगे हम इसे 5x2 यह रख देंगे तो guys अब sign change चाहिए इसका और यह हो जाएगा हमारा plus इस से cancel हो जाएगा यह बचे का हमारा 3x2 plus का ओपर से देंगे हम 6x3 क्यूब प्लस का x3 और यह बीच में sign क्या होगा हमारा plus का क्यूंकि प्लस का 3 है ठीक है अब गाईज अब मुंकि कुछन में कितना रखना पड़ेगा मैं मैं तो कोशन में रखना पड़ेगा मैं 2x तब यह 6x3 बन जाएगा और प्लस का रखेंगे क्यों में प्लस का है ठोट टू एकसर तो यह हो गया तो कर आगे से भी तो कितना हो जागा ये माइनस 10x तो उपर से भी 10x लेंगे उतारेंगे और नीचे का 10x ठीक है तो बिसिकली आप क्या हो जागा मदद ये माइनस ये प्लस साइन चेंज कर दिया कटा कटा आएगा नीचे 3x स्क्राइब और उपर से लेंगे हैं माइनस वाइज है ठीक है कि इस पर दो सॉल नहीं को पाएंगे क्यूस्टिन को इधर को सो बेसिकली आप क्या हो गया हमारा तो गाइस हमारा डिवाइडेंट और यह जो रिमाइंडर बचा है सेम सेम आ गया तो हमें कितना रखना पड़ेगा यह यह प्लस बने रखे देंगे तो यह आजाएगा हमारा 3x स्क्वेर माइनस 5 और जो आगे फ़र्दर फॉल करेंगे तो यह ज़ेगा 0 तो रिमाइंडर जिरो हो गया मतलब यह डिवाइडेंड है इसका पॉलिनॉमल का मतलब यह इसका 0 है तब इससे 0 तो बनाएं यह पूरी तरह डिवाइड करेगा तो यह हमारा आ गया पॉलिनॉमल अब इस पॉलिनॉमल से हम जो बच्चे हुए दो रूट सेह वो हो कि लिए दीगे तो हमारा ड़त बचा हुआट сх़ो है और अब हमारी पॉलिनोरिल बची है ये ये पॉलिनोर्मल निकल गए हमारी पॉर्सेंट में अब तो कॉर्सेंट यहाना से सौल कर देंगे आगे तो यह क्या हो जागा Kendra ? प्लस टूएक्स सॉर्ई लेक में राइट रेट अगें तो एसस्क्टेर प्लस टूएक्स प्लस वन तो गाइज यह क्या हो जागा है इकल टू जारो यह गी जिरो यह होगा तो इसके पार्क्टर क्या होंगे plus x plus x plus 1 equal to 0 और x common ले लेंगे x plus 1 इसमें 1 common लेंगे x plus 1 equal to 0 तो तो बिसिकली क्या जाएगा x plus 1 और x plus 1 equal to 0 तो क्या भी कह सकते हैं हमारे x equal to क्या जाएगा minus 1 and minus 1 तो कितने तो सारे 0 निकल गए तो हम क्या क्या कह सकते है जो equations है यह polynomial इसके 0 क्या होंगे other 2 0 r minus 1 and minus 1 क्या सकते हैं so this is how we can solve this question number 3 ठीक है so next question हम next video में solve करेंगे I hope you understood the concept very well so सबसे पहले ऐसे questions आते हैं तो उससे पहले हमें polynomial बनाने पड़ती है और polynomial कैसे बनाते हैं उसे लिखेंगे हम x के साथ तो x के साथ जब लिखेंगे इसको x के साथ लिखेंगे जब इसको x के साथ लिखेंगे यह plus में है तो यह minus में आ जाएगा ठीक है और यह minus में है तो यह plus में आ जाएगा ठीक है और उसके बाद हम product कर देंगे तो formula लगा देंगे basically x minus a minus b और a plus b का क्या होता है a square minus b square